हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sandar Math पर। आज के इस वीडियो में हम लोग भाग यानी डिवाइड करना सीखेंगे। तो देखिए, चार तरह का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन साधारण साधारण भाग है और दूसरा देखिए इसमें हम लोग जीरो लगाना सीखेंगे और उसके बाद है ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें हम लोग दशमलव लगाएंगे और उसके बाद बड़ा संख्या से छोटी संख्या को भाग करना सीखेंगे। तो चलिए बारी बारी से सीखते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए दो से भाग करना है इस संख्या को, तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, दो का पहाड़ा पढ़ेंगे इतना बार कि आपका नौ आ जाए या इससे कम जो आएगा उसको लिखेंगे। तो देखिए दो का पहाड़ा पढ़ते हैं, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौके आठ और दो पच्चे दस। तो पाँच बार में दस हो जा रहा है यानी ज़्यादा हो जा रहा है, तो हम लोग चार बार पढ़ेंगे यानी दो चौके आठ लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इस नौ में से इस आठ को घटाते हैं। तो नौ में से अगर आठ घटाएंगे तो कितना बचेगा हम लोग का, एक बचेगा। चलिए उसके बाद हम लोग उसके आगे वाला को उतारते हैं यानी सात को अभी नीचे उतारेंगे, यहाँ पे लिखेंगे इसको, तो कितना हो गया हम लोग का सत्रह। अब दो का पहाड़ा फिर पढ़ेंगे तो दो अट्टे कितना होता है, सो दो अट्टे सोलह होता है, तो हम लोग सोलह लिखेंगे। चलिए अब इसको घटाएंगे तो सात में से छः गया तो एक और एक में से एक गया तो जीरो, यानी जीरो। चलिए अब हम लोग पाँच को उतारेंगे तो हम लोग दो का पहाड़ा पढ़ेंगे तो दो अट्टे सोलह ज़्यादा हो जाएगा तो दो हम लोग दो सत में करेंगे, दो सत्ते चौदह, ये हो गया चौदह। अब इसको घटाएंगे तो कितना बचेगा हम लोग का, एक बचेगा और ये कुछ नहीं। चलिए तो हम लोग उसके बाद वाला को उतारते हैं यानी छः को उतारेंगे तो हम लोग कितना बन गया सोलह, तो दो अट्टे सोलह होता है तो यहाँ पे सोलह लिखेंगे। अब देखिए छः में से छः घटेगा तो कुछ नहीं, एक में से एक घटेगा तो कुछ नहीं, यानी जीरो। चलिए ये हम लोग का आ गया आंसर। चलिए अब हम लोग दूसरा टाइप देखते हैं। इसमें देखिए तीन का पहाड़ा पढ़ना है और नौ लाना है, तो कितना में आता है, तीन तिया नौ आता है, तो हम लोग लिखेंगे तीन तिया नौ, ये आ गया नौ, नौ में से नौ घटाएंगे तो जीरो यानी क्रॉस लिखेंगे। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, आगे वाला को उतारते हैं। तो देखिए एक उतारेंगे तो क्या तीन से एक जाएगा, नहीं जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, दो को भी उतारते हैं, ठीक है। और जब हम लोग एक साथ दो संख्या को उतारते हैं तो हम लोग जीरो बैठाते हैं, तो यहाँ पर हम लोग आंसर में उसमें जीरो बैठाएंगे। उसके बाद तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे तो तीन चौके बारह, तो ये आ गया हम लोग का बारह। अब बारह में से बारह घटाएंगे तो जीरो बचेगा। चलिए तो इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तीसरा टाइप देखते हैं।
इसको देखिए कैसे भाग करेंगे। तो हम लोग चार का पहाड़ा पढ़ेंगे। देखिए चार एक कम चार, यहाँ पर चार लिखेंगे। फिर पाँच में से अगर चार घटाएंगे तो कितना बचेगा, एक बचेगा। चलिए उसके बाद क्या करते हैं हम लोग, अगला बता बला को उतारते हैं तो तीन को उतारेंगे, कितना हो जाएगा तेरह। अब चार का पहाड़ा पढ़ना है तो हम लोग कितना में आता है, तो चार तिया बारह आता है। चलिए तो बारह लिखेंगे। उसके बाद दो तीन में से अगर दो घटाएंगे तो कितना बचेगा, एक, और एक में से घटाएंगे तो जीरो। चलिए उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, आगे वाला को उतारते हैं तो हम लोग जीरो उतारेंगे तो हम लोग का गया दस। अब चार का पहाड़ा पढ़ेंगे तो चार दूनी आठ लिखेंगे यहाँ पे, तो आठ लिखेंगे और अभी दस में से अगर आठ जाएगा तो कितना बचेगा, दो। ठीक है, अब और तो कोई संख्या है नहीं तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग आंसर में एक दशमलव लेंगे। जब हम लोग दशमलव लेते हैं तो हम लोग एक जीरो बढ़ा सकते हैं। अब हम लोग चार का पहाड़ा पढ़ेंगे तो चार पच्चे होता है बीस, तो हम लोग यहाँ पर लिख, लिख सकते हैं चार पच्चे बीस। अब जीरो में से जीरो जाएगा तो कुछ नहीं बचेगा, दो में से दो बचे घटेगा तो कुछ नहीं बचेगा। इस तरीके से हम लोग का आंसर आ गया। चलिए चौथा वाला देख लेते हैं। अगर किसी बड़ी संख्या से छोटी संख्या का भाग करना है तो क्या करेंगे, देखिए आठ का पहाड़ा में तीन तो आएगा नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग दशमलव लेते हैं और जब हम लोग दशमलव लेते हैं तब हम लोग एक जीरो बढ़ा सकते हैं, तो एक जीरो बढ़ा दिए। उसके बाद आठ का पहाड़ा पढ़ते हैं तो आठ का आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ चौके बत्तीस, चार बार में ज़्यादा हो जा रहा है तो हम लोग तीन बार में लेंगे तो आठ तिया चौबीस, यहाँ पर हम लोग चौबीस लिखेंगे। चलिए अब इसको घटाते हैं तो जीरो से चार घटेगा नहीं, उधर लेंगे तो ये जाएगा दस, दस में से चार घटाएंगे तो छः, और ये हो गया दो, दो में से दो घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। चलिए अब क्या करते हैं हम लोग, देखिए फिर से आठ से तो छः जाएगा नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं पॉइंट, तो देखिए पॉइंट एक बार ले चुके हैं तो हम लोग आराम से एक जीरो ले सकते हैं। अब हम लोग आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे तो आठ सत्ते होता है छप्पन, तो हम लोग छप्पन लिखेंगे। अब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, देखिए साठ में से अगर छप्पन घटा देंगे तो कितना बचेगा, चार बचेगा। ठीक है, अब फिर आठ से चार जाएगा नहीं तो क्या करेंगे हम लोग, देखिए पॉइंट है तो हम लोग एक जीरो ले सकते हैं। अब आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे और कितना बार में चालीस आता है, तो आठ का पहाड़ा पाँच बार में आता है, आठ पच्चे चालीस, तो यहाँ पर हम लोग चालीस लिखेंगे। चालीस में से चालीस घटाएंगे तो जीरो बच जाएगा। चलिए तो इस तरीके से हम लोग भाग करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।